और पूरे देश पूरे देश में कहीं नहीं।
कोई लहर नहीं, कोई लहर नहीं है। अब पूरे देश में स्थिति देख रहे हैं। अटल जी आडवाणी जैसा आदमी दो से नब्बे करने वाले के साथ के व्यवहार हुआ। हाँ, घर में यही संस्कार है बीजेपी का। घर में बुजुर्ग हो गया, माँ पिता तो घर से बाहर निकाल दो। जितना जगह बाई इलेक्शन हुआ आपने थोपने का काम किया, क्या हुआ नतीजा? ये सब तो दिखता है। हाँ, यूपी में आप नहीं देखे, छह महीना के बाद मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के सीट में चुनाव करते हैं और वहाँ जमानत जब्त हो जाता है।
मोदी है तो मुमकिन है, इस नारे के सहारे पूरे देश में बीजेपी एक फिजा बनाने की कोशिश कर रही है। और झारखंड में भी बीते बार 14 में से 12 सीटों पे जीत का परचम लहराया था, लेकिन मोदी फैक्टर प्रभावी कितना रहता है उसको लेकर ही डिफाई और उस डिक्टेट को ही और उस नारे को ही चैलेंज किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि वोट जो है, यहाँ के सिटिंग सांसद बोलते हैं, वोट जो मिलता है वो उनके काम पे मिलता है, उनके चेहरे पे मिलता है, मोदी फैक्टर के एलिमेंट पे नहीं मिलता है। वो हमारे साथ है और जाहिर तौर पे जो बगावती सुर है वो अब जो है सतह पे आने लगी है। डिनायल ऑफ टिकट को लेकर पूरे देश में ये स्वर उठ, उठ रहे हैं, झारखंड भी इससे अछूता नहीं है। रामटहल चौधरी जो चार बार के सांसद है रांची से, वो हमारे साथ हैं, इनसे सीधे बातचीत करते हैं। आप कहते हैं, आपने साफ तौर से कहा है कि रामटहल चौधरी को वोट मिलता है, मोदी के नाम पे वोट नहीं मिलता है।
नहीं, वैसा बात नहीं है। पार्टी के अब हमने कहा कि भाई कैंडिडेट प्लस पार्टी दोनों का समीकरण मिलता है तभी हो सकता है।
हाँ।
उस हवा में भी दिल्ली साफ हो गया, आप देख रहे हैं।
हम्म,
क्या है वही गलत कैंडिडेट प्रोजेक्ट करने की वजह से।
हाँ।
हर्ष हर्षवर्धन के जगह पर आपने उसको आ, किरण बेदी को ऑफर किया, सारे कार्यकर्ता नतीजा नाराज हो गए। क्या हो नतीजा? जितना जगह बाई इलेक्शन हुआ आपने थोपने का काम किया, क्या हुआ नतीजा? ये सब तो दिखता है। हाँ, यूपी में आप नहीं देखे, छह महीना के बाद मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के सीट में चुनाव करते हैं और वहाँ जमानत जब्त हो जाता है। तो कैंडिडेट माने नहीं रखता है, इसलिए हवा में
नहीं, ये आप कह रहे हैं बिल्कुल कि कैंडिडेट जो है उनके चेहरे पे भी वोट मिलता है, आपका यही कहना है?
जी हाँ, और जो मेहनत करता है।
हाँ।
अब देखिए, हम लोग आज से नहीं, मैं पचास वर्षों से राजनीति जुड़ा हुआ हूँ, इतना बार विधायक सांसद रहा, तो हम लोग जानते हैं।
हाँ, हाँ।
अब बीजेपी को हमने पैदल, साइकिल, भूखे प्यासे सभी कार्यकर्ता मिलके इतना हम लोग आगे बढ़ाए, इसी उम्मीद पर कि, और पहले जब हम काम कर रहे थे सोच सोच सोच, सोच के काम कर रहे थे समाज का कि हमको एमएलए एमपी बनना है, ये समझ के नहीं, सामाजिक कुरीतियों को लेकर पहले हमने लड़ाई शुरू किया। और फिर बीजेपी में अटल जी के साथ ज्वाइन किए, उनका व्यवहार आचार से हम लोग बहुत प्रभावित हैं।
और उस समय जो भी थे, चाहे सुंदर सिंह भंडारी थे, चाहे भाई महावीर थे, कुशा भाव ठाकरे थे, ये लोग का जो बातचीत और व्यवहार होता था उससे लोग प्रभावित होते थे।
मतलब आज की बीजेपी बिल्कुल अलग होते जा रही है।
बिल्कुल अलग होते जा रही है और उन्नीस सौ चौदह के बाद तो बिल्कुल अलग हो गई।
मतलब मोदी के मोदी के समय, मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी और पहले वाले बीजेपी में बहुत अंतर है।
वो बहुत अंतर है।
हाँ।
उस समय अब मान लीजिए एमपी को टिकट काटना है, फीडबैक कैसे लीजिएगा? वहाँ के जो सिटिंग एमपी हैं, वहाँ जो प्रखंड या जिला में जो पदाधिकारी है, उनसे पूछेगा स्थिति क्या है, लड़ेगा नहीं लड़ेगा, जीतेगा नहीं जीतेगा, वहाँ से ना फीडबैक लेना चाहिए। आप तो सीधे बैठ के सबको गला काट रहे हैं, तो कौन विश्वास करेगा आप पर? कल जो आदमी जीतेगा भी तो अगले बार वो आएगा कि नहीं आएगा, इस पर भरोसा खत्म हो गया। नतीजा होगा कि आपका वर्कर बैठ जाएगा, पता नहीं हम मेहनत कर रहे हैं। आज यहीं पर झारखंड में चर्चा, हाँ हाँ, तो क्यों वो मेहनत करेगा?
मतलब इनसिक्योर्ड फील करेगा, फियर साइकोसिस उसके दिमाग में रहेगा।
तो
तो ये आप सर साफ तौर से आपका कहना है कि ये अगर पार्टी सोच रही है कि मोदी लहर में और मोदी है तो मुमकिन है इस नारे के सहारे किसी को भी उतार दे वो जीत जाएगा, तो ऐसा नहीं होना है।
हाँ,
और पूरे देश पूरे देश में कहीं नहीं।
कोई लहर नहीं, कोई लहर नहीं है। आप पूरे देश में स्थिति देख रहे हैं। अटल जी आडवाणी जैसा आदमी दो से नब्बे करने वाले के साथ के व्यवहार हुआ। हाँ, घर में यही संस्कार है बीजेपी का। घर में बुजुर्ग हो गया, माँ पिता तो घर से बाहर निकाल दो, उसको सम्मान दो, उसका राय सलाह लो। अब हमें लोग को कुछ नहीं पूछना है, और बस अगर हमको नहीं दे रहे हैं तो हम सब पूछिएगा भी तो कि भाई आपका कौन आदमी है, आप आप बहुत ज़्यादा उम्र हो गए। हमने कहा कि हमारे साथ एक महीना चलिए ना, तब उम्र देखेंगे कि आपका नौजवान को भेजिए किसी को।
सर ये अब हम लोग एक एक दो एक एक दो छोटा एक दो छोटा सवाल और ले लें। सर ये सवाल है कि आप ये भी कह रहे हैं कि यहाँ जो है कुर्मी वोट बैंक एक बड़ा फैक्टर है और वो जो है इलेक्शन प्रोस्पेक्ट्स को बहुत हद तक प्रभावित करेगा। यहाँ पांच लाख है, हमारा जो एडजेसेंट कंस्टिट्यूएंसी है हजारीबाग का, एकदम ठीक आपके क्षेत्र से नीचे, अगर हम सात किलोमीटर दस किलोमीटर नीचे जाए तो वहां से रामगढ़ शुरू हो जाता है दस किलोमीटर बाद, और वहां से जयंत सिन्हा जी जो है वो कंटेस्ट करेंगे हजारीबाग से, तो वहां पे भी कुर्मी की आबादी है, तो क्या असर पड़ेगा अगर आपको कैंडिडेचर नहीं दिया जाता है, आपको अगर फील्ड नहीं करती है पार्टी तो?
देखिए, जहाँ हमारा बात है, हर समाज हर वर्ग अपने समाज के अलावे किसी से भी कम नहीं। हमको बुझाता नहीं है कि हम कुछ जाति के हैं। सभी वर्गों का हमको प्यार मिला है, तब जाके हम जीतते आए हैं। तो वो सब नहीं होता है, कर्म पर होता है। कर्म कीजिएगा उसी फल होगा। और जहाँ तक यहाँ तक हमारा टिकट काटने का मतलब है कि यह नहीं आज मैंने पूरे झारखंड में इसका असर होगा, पूरे झारखंड में इसका असर होगा, पूरे झारखंड
नहीं, आपने ये स्पेसिफिकली कहा है कि आप निर्दलीय भी लड़ेंगे, पूरे झारखंड में असर होगा, तो सर आप क्या कंटेस्ट भी करेंगे अगर पार्टी आपको फील्ड नहीं करती है?
बिल्कुल कंटेस्ट कर रहा हूँ तो शुरू से कह रहा हूँ, क्योंकि कार्यकर्ताओं का दबाव है, देख रहे हैं सुबह से शाम तक इंतजार कर रहे हैं और दबाव है कि अगर टिकट नहीं मिलता है तो चुनाव लड़ना है। मतदाताओं का दबाव है, हर जगह से सैकड़ों फोन आता है सबके पास है कि लड़ना है, चाहे जैसे भी लड़ना है और सीट जीतना है।
तो आप रामटहल चौधरी जी हमसे सीधे बात कर रहे थे, सिटिंग एमपी है यहाँ पे। उनका साफ तौर से मानना है कि बे-, बेशक ये पार्टी मानती है कि मोदी लहर है, मोदी है तो मुमकिन है, किसी को उतारेंगे और मोदी के नाम के सहारे वो पार्लियामेंट पहुंच जाएगा, लेकिन वास्तविकता में ऐसा कोई बात नहीं है। ग्राउंड रियलिटी इससे परे है और इसको पार्टी को समझना होगा। झारखंड में 14 में से 12 सीटों पे जीत दर्ज की थी बीजेपी ने और इस बार 5 लगभग जो कैंडिडेट हैं, 2 तो पहले ही जो है रिप्लेस कर दिया गया है, पूर्व डिप्टी स्पीकर लोकसभा के कड़िया मुंडा और इसके अलावा रविंद्र पांडे, इनको जो है रिप्लेस कर दिया गया है। वहां पे पार्टी जो है उन्होंने साफ कर दिया है कि सिटिंग एमपी जो है वो नहीं लड़ेंगे। इसके अलावा 3 सीटें जो हैं अभी तक होल्ड पे हैं, रांची, चतरा और कोडरमा। जाहिर तौर पे अगर मोदी सरकार बननी है तो एक एक सीट जो है वो इम्पोर्टेंट इस बार होने वाली है और जो जानकार है वो बताते हैं कि क्लोज फाइट होगा, फोटो फिनिश होगा कई क्षेत्रों में, कई कंस्टिट्यूएंसी में। ऐसे सूरत में इस तरह के जो बगावती तेवर है या टिकट डिनायल को लेकर जो रिजेंटमेंट दिख रहा है वो पार्टी के राहों में कई चुनौतियां पैदा कर सकता है। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची।